हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Cognizance IAS में। जैसा कि हम सब जानते हैं, jpsc का नोटिफिकेशन आ चुका है और जल्द ही इसके फॉर्म की डेट भी अनाउंस होने वाली है, साथ ही हमें इसके एग्ज़ाम का डेट भी पता चल जाएगा। तो इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए Cognizance IAS की तरफ से JPSC स्पेसिफिक प्रोग्राम स्टार्ट किया जा रहा है। इस प्रोग्राम में jpsc के रिगार्डिंग सारे क्वेरीज एंड डाउट्स को क्लियर कराया जाएगा। साथ ही हमारा प्रयास रहेगा कि हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के साथ साथ अंग्रेजी माध्यम के विद्यार्थियों को भी लाभ पहुंचाया जा सके। किसी भी एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए उस एग्ज़ाम का नेचर, syllabus एंड स्ट्रैटेजी को समझना सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हम लोग JPSC प्रीलिम्स के और इसके मेंस के एग्ज़ाम के syllabus को समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, यहाँ पे जो पैटर्न है एग्ज़ाम का वो तीन स्टेज में कंडक्ट होता है। फर्स्ट स्टेज है हमारा प्रीलिम्स का, सेकंड है मेंस का, थर्ड है पर्सनालिटी टेस्ट। यहाँ पे जो प्रीलिम्स होता है उसमें दो पेपर होते हैं, paper one and paper two. Paper one और पेपर टू, प्रत्येक पेपर 200 नंबर के होते हैं और प्रत्येक पेपर में 100 क्वेश्चंस होते हैं। जो मेंस है इसमें छः डिस्क्रिप्टिव पेपर हैं, सारा का सारा पेपर कंपलसरी है। इसके अलावा जो पर्सनालिटी टेस्ट है वो 100 नंबर का होता है। अगर हम लोग प्रीलिम्स के बा के बारे में बात करें तो एक पेपर में टाइम है हमारा दो घंटा और जो मार्क्स है वो 200 मार्क्स ईच है, तो हमारा टोटल मार्क्स हो जाएगा 400, यानी कि एक क्वेश्चन पे आपको दो मार्क्स मिलेंगे। साथ ही यहाँ पे नोटिफिकेशन में किसी भी तरह तरह के नेगेटिव मार्किंग की बात नहीं की गई है, यानी कि ये आपके लिए एक प्लस पॉइंट है कि आप सारे के सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हैं बिना डरे हुए। अगर यहाँ पे हम लोग जनरल स्टडीज़ पेपर वन की बात करें तो उसमें जो इंडिया है या जितना भी तरह का इंटरनेशनल न्यूज़ है या फिर मिसलेनियस टॉपिक्स हैं, पॉलिटी, ज्योग्राफी, सारा का सारा पेपर वन में आएगा। और अगर पेपर टू की बात करें तो यहाँ पे जो झारखंड का जनरल स्टडीज़ है, यानी झारखंड स्पेसिफिक जो क्वेश्चन है वो पेपर टू में पूछे जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे अगर हम लोग ध्यान दें तो प्रीलिम्स में या मेंस में किसी भी तरह का मैथ्स या रीजनिंग का वेटेज नहीं है, यानी कि मैथ्स और रीजनिंग इस पेपर में नहीं है, तो हमें कंप्लीट फोकस करना है कहाँ पे, जनरल स्टडीज़ पे। अगर हम लोग प्रीलिम्स के syllabus की बात करें तो इसमें history, geography, polity, governance, economy, sustainable development, science and technology, Jharkhand specific questions, national और इंटरनेशनल करंट इवेंट्स, इसके अलावा कुछ मिसलेनियस क्वेश्चंस, ये सब हमारा झारखंड का यानी कि jpsc के पेपर वन में पूछे जाएंगे। इसके अलावा अगर पेपर वन की बात करें तो इसमें कुछ स्पेसिफिक सब टॉपिक डिवाइडेड है, यानी कि यहाँ पे एक सर्टेनिटी होती है कि इस पेपर में इस सेक्शन से इतने ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एग्जाम्पल के लिए हिस्ट्री ऑफ इंडिया है, यहाँ पे अगर एंशिएंट हिस्ट्री से फाइव क्वेश्चन है, मेडिएवल से फाइव क्वेश्चन है एंड मॉडर्न से फाइव क्वेश्चन है, इन सब के बारे में मेंशन किया हुआ है।
ज्योग्राफी के बारे में बात करें तो ज्योग्राफी में भी दस क्वेश्चन है और कौन से सेक्शन से कितने क्वेश्चन आएंगे वो भी यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। इसी तरह से आपको पॉलिटी, इकोनॉमी, साइंस, टेक्नोलॉजी और झारखंड स्पेसिफिक, इसमें भी दस नंबर के क्वेश्चन, यानी पेपर वन में भी दस नंबर का आपका झारखंड स्पेसिफिक क्वेश्चन रहेगा। इसके अलावा जो पेपर टू है उसमें कंप्लीट वेटेज वेटेज झारखंड का है ही। देखिए यहाँ पे अगर हम पेपर टू की बात करें तो पेपर टू में जो झारखंड का हिस्ट्री है, झारखंड का हिस्ट्री में आठ क्वेश्चन है, यानी कि एक क्वेश्चन टू मार्क्स का तो सोलह मार्क्स का हो जाएगा। तो मुंडा शासन व्यवस्था से एक एक क्वेश्चन है। इसके अलावा जितने भी शासन व्यवस्था है उससे एक एक क्वेश्चन है, जब जबकि जातीय पंचायत शासन व्यवस्था इससे दो क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन यानी कि फोर मार्क्स का वेटेज है इसका। इस तरह से सारा का सारा डिवाइडेड है। झारखंड का आंदोलन, झारखंड की विशिष्ट पहचान, झारखंड का जो लोक साहित्य नृत्य है, यानी कि जो झारखंड का आर्ट कल्चर है, साहित्य है, साहित्यकार है या शिक्षण संस्थान है झारखंड में जितने भी, झारखंड का प्रमुख खेल कूद, C N T act, S P T act, इसके बारे में भी हमें स्पेसिफिकली पढ़ना पड़ेगा। यानी कि झारखंड के विषय में जितना भी डीप नॉलेज है वो आपका पेपर टू में काम आएगा। तो पेपर टू को क्वालिफाई करना झारखंड के अलावा अदर स्टेट के लिए थोड़ा टफ हो जाएगा क्योंकि वो लोग बाहर से एग्जाम देंगे। तो यहाँ पे झारखंड स्पेसिफिक एक पेपर आ जाता है। इसके अलावा अगर बात करें तो प्रीलिम्स में आपको टोटल कितने मार्क्स लाने हैं, फोर्टी परसेंट मार्क्स लाना है। यानी कि इस बार स्पेसिफिकली बता दिया गया नोटिफिकेशन में कि जो क्वालिफाइंग मार्क्स होगा वो फोर्टी परसेंट होगा टोटल मार्क्स का। टोटल मार्क्स यानी पेपर वन में आपका दो सौ नंबर है और पेपर टू में दो सौ नंबर का मार्क्स है, तो दो सौ दो सौ आपका मिला करके चार सौ हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको अलग अलग क्वालिफाई नहीं करना, कलेक्टिवली आपको फोर हंड्रेड मार्क्स में फोर्टी परसेंट लाना है क्वालिफाई करने के लिए प्रीलिम्स को। तो प्रीलिम्स बहुत ज़्यादा यहाँ पे टफ नहीं होगा, आप एक बेसिक नॉलेज के साथ, बेसिक अंडरस्टैंडिंग के साथ इसको क्लियर कर सकते हैं। यानी कि जब अलग अलग क्वालिफाई नहीं करना है तो आप पेपर वन में मार्क्स उठा सकते हैं जो बाहर के हैं, और जो झारखंड के हैं वो पेपर टू में या आपका जो भी इंटरेस्ट का सब्जेक्ट है उसमें मार्क्स को गेन कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे जो मोस्ट वेटेज वाला पार्ट है आपके सिलेक्शन में वो है मेंस। फाइनल सिलेक्शन में फाइनली आपका जो मेरिट में नाम दिलाएगा वो है मेंस का एग्ज़ाम। और यहाँ पे मेंस में छः पेपर होते हैं, लेकिन जो मार्क्स जुड़ते हैं वो केवल पाँच पेपर के जुड़ते हैं। तो यहाँ पे जो ड्यूरेशन होगा आपका हर एक पेपर में थ्री आवर्स का ड्यूरेशन होगा। इसके अलावा टोटल मार्क्स मेंस के एग्ज़ाम में दस सौ पचास है और अगर इंटरव्यू को जोड़ दे तो ग्यारह सौ पचास का आपका टोटल मेरिट में ग्यारह सौ पचास पे मार्किंग होगी। अगर पेपर वन की वन को देखें तो पेपर वन का जो फुल मार्क्स है वो है क्वालिफाइंग, यानी कि हंड्रेड मार्क्स में आपको तीन घंटे में आपको ये पेपर लिखना है, जिसमें कि आपको मैंडेटरी है थर्टी मार्क्स लाना।
इसके इसके अलावा अगर हम लोग देखें पेपर टू को तो इसमें लैंग्वेज लिटरेचर है, पेपर थ्री में सोशल साइंस है जिसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी के बारे में बताया गया है। पेपर फोर में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और गुड गवर्नेंस के बारे में है। Paper five economy and globalisation, sustainable development के बारे में है। और पेपर सिक्स में जो है वो जनरल साइंस है, एनवायरनमेंट, टेक्नोलॉजी और डेवलपमेंट के बारे में है। तो ये जितना भी पेपर है, paper three, four, five and six, ये कंप्लीट जनरल स्टडीज़ बेस्ड है, जबकि पेपर टू हमारा लैंग्वेज लिटरेचर है। तो पेपर टू के बारे में या पेपर वन के बारे में बात करें तो पेपर वन जो है हमारा, उसमें हिंदी इंग्लिश दोनों पचास पचास नंबर करेगा, यानी कि टोटल हंड्रेड में हमें थर्टी मार्क्स लाना है क्वालिफाई करने के लिए। ये पेपर का जितना भी मार्क्स आपका आएगा वो फाइनल मेरिट लिस्ट में आपका ऐड नहीं होगा। अगर पेपर टू की बात करें तो लैंग्वेज लिटरेचर में आप अपने इंटरेस्ट के अनुसार कोई भी लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे यहाँ पे टोटल फिफ्टीन लैंग्वेज को दिया गया है सिलेबस में। इसमें आपको इंग्लिश और हिंदी भी मिल जाएगा। इसके अलावा आपका जो भी इंटरेस्ट का लैंग्वेज है आप उसे चूज़ कर सकते हैं। ये टोटल वन फिफ्टी मार्क्स होगा। इसमें भी थ्री आवर का ड्यूरेशन है। तो इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग आप सब चूज़ करें सब्जेक्ट को। इसके अलावा अगर पेपर थ्री की बात करें, इसमें हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है और इन दोनों सेक्शन को भी सब डिवाइड किया गया है अच्छे से ताकि अंडरस्टैंडिंग बेहतर हो। देखिए यहाँ पे अगर एंशिएंट पीरियड की बात करें, यहाँ पे इंडस वैली सिविलाइजेशन से स्टार्ट है, यानी कि जो हम लोगों का नियोलिथिक एज है, पैलोलिथिक एज है या मेसोलिथिक एज है, इससे यहाँ पे स्टार्ट नहीं हो रहा है हमारा एंशिएंट हिस्ट्री। हमारा एंशिएंट हिस्ट्री स्टार्ट हो रहा है इंडस वैली सिविलाइजेशन से, यानी कि इसके बाद आर्यंस कैसे आए या फिर वैदिक लिटरेचर, ऋग्वैदिक, इसके अलावा आपका Magadha empire, Mauryas, Kushanas and Gupta empire, Harshavardhana का पीरियड, चोलास का पीरियड और पल्लवास, ये सारा कुछ इंपॉर्टेंट हो जाता है एंशिएंट हिस्ट्री में। और मेडिएवल की बात करें तो यहाँ पे अरब इन्वेजन जो कि सात सौ बारह ईस्वी में हुआ था, फर्स्ट अरब इन्वेजन अगर देखें तो इसके बाद गजनवी का इन्वेजन, दिल्ली सल्तनत, dawn of new Islamic culture, the Mughal and Marathas, इसके बारे में हम लोगों को अच्छे से डील करना है। अगर मॉडर्न पीरियड की बात करें तो मॉडर्न पीरियड में जो यूरोपियन कंपनी आए भारत में, वहाँ से स्टार्ट होता है। जो भी सोशल रिफॉर्म हुए, जो भी सोशल रिफॉर्म मूवमेंट हुए हिंदू और मुस्लिम कम्युनिटीज़ में, स्ट्रगल हुआ वुमेन स्टेटस को राइज करने में। इसके अलावा जो लैंड रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन है ब्रिटिश रूल का, जिसमें कि परमानेंट सेटलमेंट, रैयतवारी सेटलमेंट या महलवारी सेटलमेंट आते हैं, इसके बारे में डील करना। देखिए ये आपका इंपॉर्टेंट है एक पेपर, क्योंकि यहाँ पे जो परमानेंट सेटलमेंट हुआ था वो किस एरिया में हुआ था, ये झारखंड बंगाल के एरिया में हुआ था। तो इस तरह से आप यहाँ पे स्मार्टली पढ़ सकते हैं कि कौन झारखंड के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा rise of nationalism in Indian nineteen century, Mahatma Gandhi और उनका पॉलिटिक्स जिस तरह का था, इंडिया का पार्टी पार्टीशन किस प्रकार हुआ, उसका कॉन्सिक्वेंस क्या हुआ, उसका रिजल्ट क्या हुआ, और इंडिया इंडिपेंडेंस के बाद किस तरह का उसने पॉलिसी को अपनाया।
तो इन सब के बारे में हमें पेपर वन के यानी कि जो हमारा फर्स्ट जनरल स्टडीज़ का पेपर है, पेपर थ्री, उसमें डील करना है। इसके अलावा इसमें झारखंड का हिस्ट्री भी ऐड किया हुआ है। तो झारखंड के हिस्ट्री को पढ़ने के लिए स्पेसिफिकली हम लोग किसी बुक पर रिलाई करेंगे या तो फिर Cognizance IAS की तरफ से आपको नोट्स प्रोवाइड कर दिया जाएगा। टोटल मेंस से रिलेटेड जितना भी नोट्स हैं वो आपको हमारी तरफ से प्रोवाइड किया जाएगा। इसके पहले अगर आप बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए कुछ स्टैंडर्ड बुक को पढ़ना चाहे, चाहे तो वो हिस्ट्री के लिए आप एंशिएंट हिस्ट्री के लिए रामशरण शर्मा की बुक को रिफ़र कर सकते हैं, या तो फिर आप विपिन चंद्रा को प्रेफर कर सकते हैं मॉडर्न हिस्ट्री के लिए। तो इस तरह के बुक को आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा हम लोग आपको नोट्स प्रोवाइड कर देंगे। ज्योग्राफी सेक्शन के लिए अगर बात करें तो इसमें फिजिकल ज्योग्राफी का सारा कुछ दिया हुआ है, किस प्रकार से आपको कौन-कौन से टॉपिक पे रिलाई करना है, कौन से टॉपिक को इंपॉर्टेंस देना है। Physical and human geography of India, ये भी हमारा यानी कि structure, relief and physiographic division, drainage system जो हिमालय और पेनिनसुलर का है, यानी कि किस प्रकार से रिवर्स को डिवाइड करा गया है, हिमालयन रिवर पेनिनसुलर रिवर में क्या डिफरेंस होता है। सिंपल सिंपल से आपके पास क्वेश्चंस होते हैं यहाँ पे, तो इसके बारे में भी आपको आ, सारा नोट्स प्रोवाइड कर दिया जाएगा। देखिए यहाँ पे syllabus को हम लोगों ने अच्छे से सब डिवाइड करा है, क्योंकि syllabus के थ्रू ही अगर आप पढ़ेंगे तो फाइनली आप इजी अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि किस टॉपिक को या किस सब्जेक्ट को आपको ज़्यादा वेटेज देना है, कौन सा आपका प्लस पॉइंट है, कहाँ पे आपको ज़्यादा मेहनत करनी है। तो यहाँ पे अगर पेपर फोर को देखो तो यहाँ पे natural resources development and utilization में भी आपको land resources, water resources, mineral and energy resources पे ध्यान देना है, डेवलपमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज़ पे ध्यान देना है, transport, communication and international trade पे ध्यान देना है। झारखंड के ज्योग्राफी से भी कुछ क्वेश्चंस रहेंगे। इसके अलावा पेपर फोर की बात करें, मेंस का जो पेपर फोर है, इसमें जो हमारा एडमिनिस्ट्रेशन, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, पॉलिटी है, इसमें आप लक्ष्मीकांत की बुक को रिफ़र कर सकते हैं। इसमें भी समझने के लिए अगर हम देखें तो पॉलिटी को कवर करने के लिए आप preamble, salient feature of Indian constitution, fundamental right, duties, इसके अलावा डीपीएसपी, यूनियन गवर्नमेंट की जितनी भी सेक्शन है, यानी कि यूनियन एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव या जुडिशरी है, स्टेट गवर्नमेंट के बारे में हमें syllabus में कवर करना है, state executive, state legislature, state judiciary and panchayat and municipalities. इसके अलावा सेंट्रल स्टेट रिलेशन के बारे में जानना है और schedule areas and schedule tribes के बारे में भी जानना है, यानी कि जो आपका शेड्यूल फाइव एंड शेड्यूल सिक्स है ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। शेड्यूल सिक्स इसलिए भी इंपॉर्टेंट था क्योंकि ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था, क्यों लद्दाख से रिलेटेड कुछ बातें आई थी इसमें उभर के, इसीलिए। इसके अलावा इमरजेंसी प्रोविज़न है, कैग है, इलेक्शन कमीशन है और political parties and pressure group, इसके बारे में हम लोग को पढ़ना है। इन सब टॉपिक को आप इजीली लक्ष्मीकांत की बुक में कवर कर सकते हैं जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं। इसके अलावा जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं उनके लिए एक परीक्षा मंथन हो गई, वो बहुत अच्छी बुक है।
मेंस स्पेसिफिक। इसके अलावा public administration and good governance governance में आपकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग के साथ साथ करंट का जो आपका इवेंट है वो बहुत ज़्यादा काम आने वाला है इसमें। यानी कि अगर आप करंट अफेयर्स को रेगुलरली अपडेट करते जाते हैं तो आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी और आप मेंस में दूसरों से अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। यानी कि रिसेंट एग्जाम्पल्स, अच्छे अच्छे वर्ड्स को यूज़ करना, इन सबको यूज़ करके आप जो मेंस है उसमें एक एज प्राप्त करेंगे। देखिए यहाँ पे जो हमारा पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, यूनियन एडमिनिस्ट्रेशन है, स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन किस प्रकार से कार्य करते हैं, हमारे चीफ सेक्रेटरी, चीफ मिनिस्टर का ऑफिस किस प्रकार का है, district administration, personal administration, delegation, centralisation, decentralisation of authority, bureaucracy के बारे में भी हमें पढ़ना है, डेवलपमेंट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, इसके अलावा डिजास्टर मैनेजमेंट, गुड गवर्नेंस। देखिए यहाँ पे ह्यूमन राइट्स के बारे में भी हमें पढ़ना है। ह्यूमन राइट्स के लिए जो यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ह्यूमन राइट्स का या नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन है, स्टेट ह्यूमन राइट कमीशन है, इसके बारे में भी हमें देखना है syllabus में। यहाँ पे फाइनली हमारा जो पेपर फाइव है इसमें इकोनॉमी और ग्लोबलाइजेशन की बात की जाती है और सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात की जाती है। तो यहाँ भी इसके बारे में आपको कंप्लीट बताया गया है। इस टॉपिक्स को अच्छे से सब डिवाइड किया गया है। देखिए इस syllabus को अगर आप अवेल करना चाहते हैं, यानी कि इस syllabus को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे वेबसाइट में जाकर के syllabus को डाउनलोड कर सकते हैं और इसका जो भी डिस्क्रिप्शन लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल का और वेबसाइट का। तो वहाँ पे से जा कर के आप syllabus को डाउनलोड कर सकते हैं और syllabus के अकॉर्डिंग ही आप अपने टॉपिक को कवर करते जाएं। फाइनली आपको लास्टली में लास्ट में एक कंसोलिडेटेड नोट्स प्रोवाइड कर दिया जाएगा जो मेंस स्पेसिफिक होगा। देखिए जो इकोनॉमी की बात करें अगर, तो जो नेशनल इनकम है या इन्फ्लेशन है, इसका जो कॉन्सेप्ट है, डेमोग्राफिक फीचर का जो कॉन्सेप्ट है, तो इन सब कॉन्सेप्ट को आपको समझाया भी जाएगा, नोट्स भी प्रोवाइड करा जाएगा। एग्रीकल्चर और रूरल इकोनॉमी के बारे में, इंडस्ट्रियल इकोनॉमी है, तो इन सब के बारे में आपको रट के नहीं जाना है। इन सब के बारे में हमें फाइनली क्या करना है, एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना है कि क्वेश्चंस कहीं से भी आए हम लोग उसको ईजिली टैकल कर सके विथ रिसेंट एग्जाम्पल। तो यहाँ पे मोर फोकस आपको ये करना है कि करंट इवेंट्स पे ध्यान देते जाना है, जो भी पॉलिसीज़ बनाया जा रहा है गवर्नमेंट के द्वारा उसको ध्यान देना है, साथ साथ में बेसिक अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करना है। अगर हम लोग बात करें सस्टेनेबल डेवलपमेंट की, तो इसके बारे में बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस इस बार आने का चांसेस है किसी भी एग्जाम में, क्योंकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट में हमारी पॉलिसीज़, गवर्नमेंट हमारी पॉलिसीज़ बहुत ज़्यादा बना रही है। इसमें रिन्यूएबल एनर्जी आ जाएगा आपका, या जो भी अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बात की जा रही है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट में सारा कुछ आ जाएगा। तो इन सब टॉपिक्स को आप अपने आंसर में ऐड ऑन कर सकते हैं। इसके अलावा पॉवर्टी अनएम्प्लॉयमेंट है, फूड न्यूट्री माल न्यूट्रिशन है, फूड एंड न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी है, प्लानिंग स्ट्रैटेजी है, डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग है, तो इन सब प्लानिंग्स के बारे में भी हम लोग देखेंगे।
देखिए यहाँ पे इकोनॉमिक रिफॉर्म्स है, किस तरह से रिफॉर्म किया गया इंडिया में, न्यू इकोनॉमिक रिफॉर्म्स है, financial and banking sector reforms है, जिसमें कि सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हो गया, माइक्रो फाइनेंस हो गया, जिसमें अभी एम एस एम ई आ जा रहा है हमारा, नाबार्ड है, आर आर बीज है, शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स है, रूरल कोऑपरेटिव बैंक्स है, फाइनेंशियल कंक्लूजन है। ग्लोबलाइजेशन एंड इंडियन इकोनॉमी के बारे में भी हमें डील करना है, जिसमें कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है या फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट है, इसके बारे में भी हमें स्पेसिफिकली पढ़ना है। एग्रीकल्चर सेक्टर है या फिर इंडस्ट्रियल सेक्टर है, इंडस्ट्रियल सेक्टर में क्या क्या रिफॉर्म किए गए हैं, इन सबको देखना है। इसके अलावा द इकोनॉमी ऑफ झारखंड, यानी कि झारखंड के इकोनॉमिक्स के के बारे में भी हमें डील करके जाना है मेंस के एग्जाम में, मेंस के पेपर फाइव में। तो यहाँ पे जो फीचर्स है, इशूज़ है, चैलेंजेस है झारखंड की इकोनॉमी में स्पेसिफिकली आपको पढ़ के जाना है। यहाँ पे डेमोग्राफिक फीचर कैसा है झारखंड का, यहाँ पे पॉवर्टी का क्या रेट है, अनएम्प्लॉयमेंट का क्या रेट है, फूड सिक्योरिटी या माल न्यूट्रिशन कैसा है, यानी कि जो भी आप पूरे देश के लिए पढ़ रहे हैं उसमें आपको मोर वेटेज देना है देश के साथ साथ झारखंड में भी, झारखंड के एग्जाम्पल्स को देखते जाना है। तो भारत निर्माण मनरेगा का क्या स्टेटस है झारखंड में, या फिर लैंड फॉरेस्ट और इन्वायरमेंटल इश्यूज़ क्या क्या है झारखंड में। झारखंड एक मिनरल रिच कंट्री है, लेकिन झारखंड में बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ क्यों नहीं लग पा रहा है, झारखंड डेवलप क्यों नहीं कर पा रहा है, इन सबको आप डायनामिकली पढ़ सकते हैं। फाइव ईयर प्लान किस तरह से झारखंड में काम किया है, जैसे कि जो tenth and eleventh five year plan पे हमें ध्यान देना है। इसके अलावा देखिए jpsc का जो फाइनल लास्ट पेपर है वो पेपर सिक्स, इसमें जनरल साइंस है, जिसमें कि हमारा फिजिक्स का क्वेश्चन आएगा, फिजिकल साइंस है, लाइफ साइंस है। यहाँ पे फिजिकल साइंस में जो यूनिट सिस्टम है उस पर ध्यान देना है, एसआई सिस्टम है उस पर ध्यान देना है। जो हमारा सोलर सिस्टम है, अर्थ कैसे रिवॉल्व कर रहा है, वेलोसिटी, स्पीड, डिस्टेंस, इन सब के बारे में फिजिक्स में पढ़ना है। जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है फिजिक्स की, बहुत ज़्यादा इसमें बहुत ज़्यादा आपको नॉलेज की ज़रूरत नहीं है, एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग के साथ आप फिजिक्स पेपर को डील कर सकते हैं। इसके अलावा जो लाइफ साइंस है, या तो जिसको हम लोग बायोलॉजी बोलते हैं, बायोलॉजी में भी कुछ स्पेसिफिक टॉपिक हैं, बहुत ज़्यादा वेटेज नहीं है, बहुत डीप बायोलॉजी भी नहीं पढ़नी है आपको, simply concept of living cell structure है, इन सब के लिए आप एन सी ई आर टी को प्रेफर कर सकते हैं। जितना भी है बायोलॉजी के लिए आप ट्वेल्थ के एन सी ई आर टी को प्रेफर कर सकते हैं। इसके अलावा जो साइंस है उसमें भी आप एन सी ई आर टी को देखिए, six to twelfth N C E R T सब लोग बोलते हैं, लेकिन आप एट से ऊपर के एन सी ई आर टी को देखिए, स्पेसिफिक टॉपिक को पढ़े साइंस में। ज़रूरी नहीं है कि आपको हर एक टॉपिक को पढ़ना, बस टॉपिक को देखिए, उसका अपना नोट्स तैयार करते जाइए। इसके अलावा नोट्स तो हम लोग प्रोवाइड कर ही देंगे। देखिए यहाँ पे जो एग्रीकल्चर साइंस है, एग्रीकल्चर साइंस के बारे में इलेवेंथ के एन सी ई आर टी में आपको कुछ टॉपिक्स मिल जाएंगे, तो इलेवेंथ के एन सी ई आर टी को पढ़ना है। इसके अलावा आप इन टॉपिक्स को जितना ज़्यादा गूगल करके पढ़ सकें, यानी कि जितना ज़्यादा इंटरनेट का सहायता ले सके उतना ज़्यादा अच्छा होगा।
रेनफेड एग्रीकल्चर यहाँ पे दिया हुआ है, एग्रो क्लाइमेटिक कंडीशन कैसा है झारखंड का, रेनफॉल पैटर्न कैसा है झारखंड का, इसके अलावा सॉइल फर्टिलिटी का स्टेटस कैसा है झारखंड का, एग्रो फॉरेस्ट्री आखिर होती क्या है। एग्रो फॉरेस्ट्री का मीनिंग अगर जाने तो यहाँ पे जो एग्रीकल्चर है उसके साथ साथ फॉरेस्ट्री करना, यानी कि आपने यहाँ पे खेत में फसल उगा दी, इसके अलावा इधर उधर पेड़ लगा दिए, तो इस तरह का जो कॉन्सेप्ट है एग्रो फॉरेस्ट्री का उसको ध्यान देना है। इसके अलावा गवर्नमेंट का जो स्कीम है फार्मर्स के लिए, स्टेट के बेनिफिट के लिए, उन सबको देखना है। इन्वायरमेंटल साइंस है, जो पेपर सिक्स में हमारा एक इन्वायरमेंटल साइंस है, तो इन्वायरमेंटल साइंस में इकोसिस्टम, इन्वायरमेंटल कंजर्वेशन या पॉल्यूशन के लिए, बायोडाइवर्सिटी के लिए क्या क्या कदम उठाए जा रहे हैं, उसके जो कॉन्सेप्ट है उन सबको समझना है। इसके अलावा ग्लोबल एनवायरनमेंट इशू जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें हम लोग क्लाइमेट चेंज को पढ़ना है, global warming, ozone layer depletion, acid rain, desertification, इन सब के बारे में जानना है। देखिए क्लाइमेट चेंज आखिर होता क्या है, इसको हम लोग जान लेंगे तो इसको हम लोग लिख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इसमें कुछ रिसेंट एग्जाम्पल ऐड कर सकें, जैसे कि इसको टैकल करने के लिए क्या किया गया, आ, इंडिया के द्वारा इनिशिएट किया गया इंटरनेशनल सोलर अलायंस को, तो इस तरह का एग्जाम्पल आप देख करके अपने आ, जो मेंस के आंसर है उसको एक एक्स्ट्रा वेटेज प्रदान करेंगे, आप दूसरों से एक एक्स्ट्रा मार्क्स लेके आएंगे। तो यहाँ पे स्मार्ट स्ट्रैटेजी को लेके चलना है। इसके अलावा साइंस एंड टेक्नोलॉजी को देखें तो यहाँ पे जो पॉलिसीज़ है साइंस एंड टेक्नोलॉजी को लेकर के गवर्नमेंट के द्वारा जो बनाया जाता है, हमारा न्यूक्लियर एनर्जी सेक्टर कैसा है, एनपीटी क्या है, सीटीबीटी क्या है, इसके बारे में जानना है। स्पेस टेक्नोलॉजी को जानना है, स्पेस टेक्नोलॉजी में इंडिया क्या कर रहा है, इंडिया का जितना भी प्रोग्राम है। इसके अलावा इंडिया का जो मिसाइल प्रोग्राम चल रहा है, बायोटेक्नोलॉजी पे कितना वेटेज देता है इंडिया, क्योंकि देखिए हम लोगों को सबको पता है कि फार्मास्यूटिकल में इंडिया नंबर वन पे आता है, one of the best pharmaceutical industry में इंडिया की इंडस्ट्री आती है, तो यहाँ पे हम लोगों को ध्यान देना है। इसके अलावा information technology, cyber law, cyber crimes जो रिसेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए हैं। इसके अलावा नेशनल हेल्थ पॉलिसी क्या है, सबको पता है कि जो प्रधानमंत्री का उनका नेशनल हेल्थ पॉलिसी अभी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे आरोग्य सेतु ऐप भी है, कोरोना के टाइम पे बहुत ज़्यादा ये चर्चा में था। तो इस तरह का जो भी करंट इवेंट होता है उसको भी ध्यान में लेके चलना है। तो देखिए आपकी जितनी भी तैयारी होगी मेंस स्पेसिफिक, उसमें Cognizance IAS की तरफ से आपको पूरा सहयोग प्रदान होगा। आपको बस इतना करना है कि अभी कुछ समय के लिए अपनी बेसिक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी है। देखिए यहाँ पे हम लोगों को स्ट्रैटेजिक एंड स्मार्ट वे में तैयारी करनी है और इस स्मार्ट वे में तैयारी करने के लिए हमें ध्यान देना होगा कि हम लोग जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इंटरनेट पे रिलाई करें, इंटरनेट पे सर्च करके पढ़ें। बुक को अंडरस्टैंडिंग के लिए आप पढ़ सकते हैं, जो भी आपको बुक पसंद है। नोट्स को भी आप नोट्स पे भी डिपेंड कर सकते हैं, बट नोट्स पे डिपेंड करने के साथ साथ अगर आप खुद से थोड़ा मेहनत करें, खुद से थोड़ा गूगल कर ले, खुद से कुछ एग्जाम्पल्स को ऐड कर ले, रेगुलर करंट अफेयर्स को अपडेट करें, तो एक आपकी ऐसी अंडरस्टैंडिंग डेवलप डेवलप होगी जो आपको मेंस के साथ साथ इंटरव्यू में, ये जो हमारा पर्सनालिटी टेस्ट में, उसमें भी आपको एक कॉन्फिडेंस प्रदान करेगी। तो इन सब एक इंटीग्रेटेड अप्रोच के साथ आप इस एग्ज़ाम को ईजिली क्रैक कर सकते हैं। साथ ही अगर किसी भी तरह का कोई कन्फ्यूज़न हो या कोई क्वेरी हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर डायरेक्टली विजिट कर सकते हैं। हमारी बातों को पेशेंटली सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you for your precious time.